आज से 2000 रुपए के नोट को बदलने की शुरुआत हो जाएगी। बैंकों के खुलते ही लोग अपने पास उपलब्ध 2000 रुपए के नोटों को बैंकों के ब्रांच में जाकर एक्सचेंज करा पाएंगे। रिजर्व बैंक ने नोटों को बदलवाने के लिए गाइडलाइन जारी की है। बैंकों में एक बार में बीस हजार रुपए तक के 2000 के नोट आसानी से एक्सचेंज कराए जा सकते हैं। वहीं बैंक अकाउंट में 2000 रुपए के नोट को जमा करने की कोई लिमिट नहीं है, लेकिन इसके लिए बैंक के डिपॉजिट के नियमों का पालन करना होगा। रिजर्व बैंक ने साफ तौर पर कहा है कि 2000 रुपए के नोटों को एक्सचेंज कराने के लिए बैंक में किसी भी तरह के फॉर्म नहीं भरने होंगे और ना ही किसी पहचान पत्र की जरूरत पड़ेगी। एक बार में आप 2000 रुपए के 10 नोट बदल सकते हैं। सर्कुलेशन से बाहर किए गए 2000 रुपए के नोटों को 30 सितंबर 2023 तक बदला जा सकता है। नोट बदलने की प्रक्रिया को लेकर आरबीआई के निर्देशानुसार सभी बैंकों ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने लोगों से अपील की है कि वो नोट बदलने को लेकर घबराए नहीं। लोगों के पास चार महीने से ज्यादा का वक्त है, वो आसानी से किसी भी ब्रांच में जाकर 2000 के नोट बदल सकते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2000 रुपए के नोट को क्लीन नोट पॉलिसी के तहत बंद करने का फैसला किया है। उस पॉलिसी के तहत आरबीआई धीरे धीरे 2000 के नोट बाजार से वापस ले लेगी। आरबीआई ने कहा कि गर्मी के मौसम को देखते हुए बैंकों को जरूरी सुविधाएं ग्राहकों के लिए मुहैया करानी चाहिए। बैंकों को सलाह दी गई है कि गर्मी के मौसम को ध्यान में रखते हुए बैंकों को शेड वेटिंग स्थान की व्यवस्था करनी चाहिए, जहां पर ग्राहक आराम से खड़े हो सके, बिना धूप के ग्राहक आराम से खड़े हो सके। इसके अलावा पीने के पानी की सुविधा जैसी उचित बुनियादी सुविधाएं प्रदान कराई जानी चाहिए। आरबीआई की गाइडलाइन के मुताबिक बैंकों में 2000 के नोट बदलने के लिए अलग स्पेशल विंडो होंगे, जहां आप आसानी से 2000 रुपए के नोट बदल सकते हैं। जो लोग ग्रामीण इलाकों में रहते हैं वो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट सेंटर जाकर भी 2000 रुपए के नोट को एक्सचेंज करवा सकते हैं, लेकिन सेंटर पर सिर्फ 4000 रुपए तक ही 2000 के नोट बदले जा सकते हैं। बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट एक बैंक की तरह ही काम करते हैं। ये ग्रामीण को बैंक अकाउंट खोलने में मदद करते हैं और ट्रांजैक्शन में भी इसकी मदद करते हैं। आरबीआई के पूरे देश में 31 जगहों पर क्षेत्रीय कार्यालय हैं, लेकिन 2000 रुपए के नोट अहमदाबाद, बेंगलुरु, बेलापुर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, जम्मू, कानपुर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, नागपुर, नई दिल्ली, पटना, और तिरुवनंतपुरम में बदले जा सकेंगे। रिजर्व बैंक ने साफ तौर पर कह दिया है कि कोई भी व्यक्ति देश के किसी भी बैंक के ब्रांच से एक बार में बीस हजार रुपए तक की सीमा तक की 2000 रुपए के नोट बदलवा सकते हैं, यानी बैंक में खाता होना जरूरी है। रिजर्व बैंक ने यह भी कहा कि नोट बदलने की सुविधा निःशुल्क होगी।